देश को सबसे ज्यादा डराने वाली खबर आ रही है। कल खबर चल रही थी कि सोचिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस तरह से कोरोना वैक्सीन के नाम पर आपको मौत के मुंह में धकेल दिया। आप सबको याद है पेट्रोल पंप पर वैक्सीन लेने के सर्टिफिकेट पर नरेंद्र मोदी की तस्वीरें थी। आपको एयरपोर्ट, ट्रेन में नहीं जाने दिया जाता कि आपको वैक्सीन लेना है। बाद में सुप्रीम कोर्ट में ये बदल गए कि नहीं, हमने जबरदस्ती नहीं की थी। 50 लाख से ज़्यादा लोग कोरोना में मरे। अब आज लोग बेमौत मर रहे हैं क्योंकि वो वैक्सीन आपको दिल का बीमार कर रहा है, आपको ब्रेन हैमरेज कर रहा है। लेकिन अब उससे भी बड़ी खबर है, सोचिए चुनाव आयोग, पहले 19 अप्रैल को वोटिंग हुई, सोचिए 19 अप्रैल को वोटिंग हुई, उसके बाद दूसरे दौर की भी वोटिंग हो गई 26 को, तीसरे दौर में भी वोटिंग होनी है, लेकिन अब जाकर दोनों दौर में उसके आंकड़े जारी किए गए हैं। तो चुनाव आयोग पूरी तरह से बेईमान हो चुका है, बिक चुका है और किसी को भरोसा नहीं है। और सोचिए, आप कल्पना कीजिए कि कहीं से कोई आवाज नहीं उठ रही है, उसकी मैं वजह बताऊंगा। आखिर इस बेईमानी को कोई रोक क्यों नहीं रहा है, कोई आवाज क्यों नहीं उठ रही है। और ये वीडियो आपके लिए बहुत जरूरी है। आप सब जानते हैं चुनाव आयोग भ्रष्ट है। चुनाव आयोग में बैठे लोगों की जाति पता कीजिए। आप सब जानते हैं सुप्रीम कोर्ट से फैसले नहीं आ रहे हैं, जैसे मनमोहन सिंह के खिलाफ आते थे या mayawati जी के खिलाफ या अखिलेश यादव के खिलाफ या लालू यादव के खिलाफ। सुप्रीम कोर्ट में किस जाति के जज हैं? कांग्रेस के खिलाफ सीएजी की रिपोर्ट आती थी, सीएजी का प्रमुख कौन था? इनकम टैक्स और ईडी का प्रमुख कौन है? क्यों एक मिश्रा को रोज रोज ईडी का एक्सटेंशन दिया जा रहा था? क्यों सवर्ण समाज के रिटायर अधिकारियों को रोक रोक कर नौकरी दी जाती है? आप समझिए, ये जाति का खेल है। आज इस देश में मीडिया में क्यों चुप्पी है? आज बहन जी प्रधानमंत्री बन जाए या कोई दलित, पिछड़ा, आदिवासी, किसान, अल्पसंख्यक प्रधानमंत्री बन जाए, ये मीडिया ईमानदार हो जाएगी, न डरेगी न पैसे से बिकेगी। आखिर इस सरकार के खिलाफ क्यों नहीं मीडिया बोलती है, सही खबर क्यों नहीं दिखाती है? इसलिए नहीं कि ये डरे हुए हैं या बिके हुए हैं, इनकी जातीय सहमति है। इस देश का जो बड़ा तबका है सवर्ण समाज, उसकी आरएसएस और बीजेपी के साथ सहमति है। वो जितने संवैधानिक पदों पर लोग बैठे हैं वो मुंह नहीं खोलेंगे। और इसलिए मैं कह रहा हूं, कल जब संसद में जितने सवर्ण समाज के लोग जीत के जाएंगे, अगर संविधान बदलने की बारी आएगी तो वो बीजेपी के साथ खड़े होंगे, चाहे वो किसी पार्टी से जीत के जाएं। और सोचिए, ये होता रहा है। तमाम दलों के सबसे ज्यादा सवर्ण नेता किस पार्टी में जा रहे हैं? ये पूरा चुनाव अगड़ा बनाम पिछड़ा है। इस देश का किसान, अल्पसंख्यक, मजदूर, दलित, पिछड़े, आदिवासी, सब बीजेपी के खिलाफ लड़ रहे हैं। और मैं इसलिए कह रहा हूं बड़ी सावधानी से। तो सोचिए, तमाम संवैधानिक संस्थाओं पर कांग्रेस ने जिनको जाति देखकर बैठाया था वो सब बीजेपी के राज में खाकी वाले निकल गए और संघी निकल गए। तो इसलिए कह रहा हूं दोस्तों कि ये जाति प्रधान देश है और जब तक आप जाति के हिसाब से फैसले नहीं लेंगे आपको पता नहीं चलेगा। तो ये सबसे बड़ी खबर है। और सोचिए कितना डरावना है कि चुनाव आयोग अपने आंकड़े नहीं जारी करता है, दस-दस दिन बीत जाते हैं। चुनाव आयोग वीवीपैट की गिनती नहीं करना चाहता है, तो पूरे सिस्टम को हाईजेक कर लिया गया। रवीश कुमार का तंज है ये। जिस तरह आरबीआई को नोटबंदी के बाद बैंकों में जमा किया गया पैसा गिनने में जरूरत से ज्यादा टाइम लगा, उसी तरह से स्पोक्स पर्सन ईसीआई को पहले दो चरण के वोट गिनने में जरूरत से ज्यादा वक्त लग रहा है। अब इस पारदर्शिता नहीं कह सकते हैं। जरा बताइए आदरणीय सुप्रीम कोर्ट जी, सोचिए रोज रोज शक और सवाल से अच्छा रहेगा कि चुनाव आयोग अब रिजल्ट ही निकाल दे, कोई क्या कर लेगा। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दिन तो ऐसा माहौल बनाया गया जैसे दुनिया की हर क्षमता इन्हीं के पास है। अब डेटा भी इस तरह से दिया जाएगा तो क्या रह जाएगा। पहले माफी मांगो फिर मिले तो आधा अधूरा। नागरिक का काम हो गया है सुबह उठकर चुनाव आयोग की विश्वसनीयता और निष्पक्षता चेक करना। सोचिए चुनाव आयोग पूरी तरह से भ्रष्ट हो चुका है, बिक चुका है और मनुवादियों का अड्डा बन चुका है। मुझे कहने में कोई गुरेज नहीं है, मुझे जेल में डालना है तो डाल दो। और सोचिए ये, ये सबसे ज़्यादा जो सोशल मीडिया पर वायरल है, मैं इसलिए कह रहा हूं कि सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया है, सोशल मीडिया ही bahujanmedia है। तो किस तरह से पूरी चुनाव आयोग की विश्वसनीयता जो है वो खतरे में है और चुनाव आयोग पूरी तरह से एक्सपोज हो चुका है और ये साबित करता है। सोचिए चुनाव आयोग ने अंततः डाटा क्लियर कर दिया, लेकिन वोट परसेंटेज देखिए दूसरे तीसरे दिन कितना था और अब कितना है। दस परसेंट का खेल है, खेल समझिए और चार जून की प्रतीक्षा कीजिए, विपक्ष बस होशियार हो जाए। सोचिए पहले कहा गया था पचास परसेंट, छप्पन परसेंट, अब छियासठ छियासठ परसेंट कहा जा रहा है। इसका मतलब है कि कोई बड़ी चोरी तो नहीं हो रही है, क्या सब कुछ सेट तो नहीं किया जा रहा है ईवीएम के जरिए चुनाव। और play level playing field report आज के दैनिक जागरण में कर्नाटक की खबर पेज आठ पर है। पर तो सोचिए चुनाव आयोग के पक्ष में अगर आज सबसे ज़्यादा माहौल बना रहा है तो वो मीडिया। इस देश के तमाम संवैधानिक संस्थाएं जहां दलित पिछड़े नहीं हैं, उनकी ये स्थिति हो गई है कि उनके लिए कोई बात करने वाला नहीं है। और मैं इसीलिए कह रहा हूं कि इस देश में जब तक डाइवर्सिटी नहीं होगी, रिप्रेजेंटेशन नहीं होगा, संविधान लागू नहीं होगा, जब तक दलित पिछड़े किसान अल्पसंख्यकों को भागीदारी नहीं मिलेगी इनकम टैक्स, ईडी, सीबीआई, चुनाव आयोग में और संसद में, तब तक ये होता रहेगा। चुनाव को महंगा बना दिया गया है। पच्चीस हजार फॉर्म खरीदने की कीमत है, एक करोड़ रुपया खर्चा करना है। कौन दलित पिछड़ा आदिवासी किसान अल्पसंख्यक चुनाव लड़ेगा? इसलिए आप लोगों से गुजारिश है कि जो आपको पूरी खिला रहा है, पाँच सौ रुपये दे रहा है, रैली में गाड़ी से ले जा रहा है, वो आपके पाँच साल आपको झुलाएगा। ऐसे लोगों को वोट दीजिए जो आपके घर आ रहे हैं, जिनके पास पैसा नहीं है, जिनके पास संसाधन नहीं है।
अगर आपने पैसे के दम पर चुनाव जिताया तो जो पैसा खर्च कर रहा है वो और पैसा कमाएगा। क्या पोलिंग खत्म होने के बाद अब मतदान संबंधी आंकड़े अब तक जारी नहीं किए जाने चाहिए थे? सीपीआईएम नेता सीता येचुरी ने सीताराम येचुरी ने लोकसभा चुनाव के मतदान डेटा जारी नहीं करने पर चुनाव आयोग से सवाल किया है। उन्होंने इसमें हेराफेरी होने की प्रबल संभावना जताई है। येचुरी ने कहा कि 2014 तक यानी भाजपा के केंद्र में सत्ता संभालने से पहले तक ये मतदान के आंकड़े आसानी से मिल जाया करते थे। Eight EC yet to give final polling data for two phase days after voting. कई दिनों के वोटिंग के बाद भी डेटा नहीं दिया गया है। तो इस तरह की बेईमानी और चोरी हो रही है, आप कल्पना नहीं कर सकते हैं। चुनाव आयोग पूरी तरह से भ्रष्ट हो चुका है। तो ये सबसे बड़ी खबर बता रहा हूं, क्योंकि मैं भी कैंडिडेट हूं तो मेरा भी संवैधानिक अधिकार है। election commission ने आज की तारीख तक 19 अप्रैल और 26 अप्रैल को हुई वोटिंग की कुल संख्या प्रतिशत और पर आधुनिक आधिकारिक मोहर नहीं लगाई, न वोटिंग की शाम न दूसरे दिन कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। इसलिए किसी भी तरह के अप्रत्याशित परिणाम के लिए देश को तैयार रहना चाहिए। ये अविनाश ने लिखा है जो फिल्म मेकर हैं। तो सोचिए किस तरह से हाईजेक कर दिया गया तमाम संवैधानिक संस्थाओं को। आप सोचिए, चुनाव आयोग ने अंततः डेटा क्लियर कर दिया है, लेकिन 10% डेटा बढ़ा दिया गया है। तो ये सबसे बड़ी खबर है, दर्दनाक खबर है। क्या सबसे बड़ी बेईमानी की तैयारी चल रही है? ये सबसे बड़ी खबर है। मैं फिर आगाह कर रहा हूं, क्या चुनाव आयोग पूरी तरह से करप्ट हो चुका है, बिक चुका है? तमाम लोग सोशल मीडिया पर सवाल उठा रहे हैं। सवाल है कि डेटा क्यों नहीं जारी किया जाए। तमाम विपक्षी दलों को इस पर बात करनी चाहिए, तमाम लोगों को सवाल उठाना चाहिए। तो सोचिए कि दो दो फेज की चुनाव होने के बाद भी डेटा नहीं जारी किया गया। ईवीएम को लेकर बीएसपी सुप्रीमो mayawati लगातार सवाल उठाती रही हैं पिछले 10-15 सालों से। तो सोचिए किस तरह की बड़ी तमाम संवैधानिक संस्थाओं पर जो लोग बैठे हुए हैं, जो सुप्रीम कोर्ट में बैठे हुए हैं, जो ईडी में है, जो इनकम टैक्स में है, जो सीएजी में है, जो मीडिया में है और जो संसद में बैठे हुए हैं, वहां जब तक दलित, पिछड़ा, किसान, आदिवासी, अल्पसंख्यक की भागीदारी नहीं होगी, आपको न्याय नहीं मिलेगा। कोलेजियम सिस्टम खत्म होना चाहिए। हाईकोर्ट, सुप्रीम कोर्ट में दलित, पिछड़े, किसान, अल्पसंख्यकों की के जज बनने चाहिए। मीडिया में आरक्षण लागू होना चाहिए ताकि दलित, पिछड़े, किसान, अल्पसंख्यक के बच्चे पत्रकार बने, ताकि वो खबर उठाएं। इनकम टैक्स, ईडी, तमाम संवैधानिक संस्थाओं में जब तक बहुजन समाज के लोग नहीं होंगे, और इसके लिए जरूरी है कि आपका संसद में रिप्रेजेंटेशन हो, कानून संसद में बनता है। इसलिए चुन चुन कर बहुजन समाज के लोगों को भेजिए और bahujan samajparty के लोगों को भेजिए जिसका मैनिफेस्टो ही संविधान है, जो बाबा साहब के संविधान को ही अपना मैनिफेस्टो मानता है। तो मैं आपसे गुजारिश कर रहा हूं कि जब तक बहुजन मजबूत नहीं होगा, bahujan samajparty मजबूत नहीं होगी, बहुजन दलों को मजबूत नहीं करेंगे, बहुजन नेताओं को आप संसद में नहीं भेजेंगे, तब तक ये समस्याएं बनती चलती रहेंगी। आज चारों तरफ से चुप्पी है क्योंकि रिप्रेजेंटेशन नहीं है, डाइवर्सिटी नहीं है। अगर हर हर संस्थान में दलित, पिछड़े, किसान, आदिवासी, अल्पसंख्यक होते तो आज स्थिति अलग होती और चुनाव आयोग को निष्पक्ष होना पड़ता। तो ये आज की सबसे बड़ी खबर है जो सोशल मीडिया पर बता रहा हूं। चुनाव आयोग सवालों के घेरे में है और अब जाकर जो उसने आंकड़े जारी किए उससे साफ है कि आंकड़े में क्या गड़बड़ी की जा रही है।
50 परसेंट का आंकड़ा, छप्पन परसेंट का आंकड़ा छियासठ परसेंट कैसे हो रहा है और आखिर सात दिन आठ दिन के बाद ही क्यों? तो लंबा समय चुनाव करवाए, लम, इतने लंबे समय को लेकर भी बीएसपी सुप्रीमो mayawati जी ने कहा था कि आखिर इतना पैसा कहाँ से आएगा, ये कौन लोग हैं? तो इस बार न धनबल न बाहुबल, बहुजन समाज के लोगों, bahujan samajparty को जिताइए, बहुजन उम्मीदवारों को जिताइए और संसद भेजिए, तब जाकर आपकी स्थिति बदलेगी और तभी जो संविधान को मैनिफेस्टो मानती है बीएसपी, तभी स्थिति बदलेगी। चारों तरफ घनघोर चुप्पी है, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो, वहां भी दलित पिछड़े किसान अल्पसंख्यक नहीं है, मीडिया में नहीं है, सीएजी में नहीं है, तो किसी भी संवैधानिक संस्था पर जब तक बहुजन समाज के लोग नहीं होंगे तब तक आपका अधिकार छीना जाता रहेगा। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।